सल्मान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान से अब्दू रोजी के सीन को क्यों हटाया किया इस पर अब्दू ने खुद किया है बड़ा खुला सा वलतजा कस्तान के सिंगर अब्दू रोजी को सलमान खान के रियालिटी शो बिग बॉस सोलर से जबरतस पॉपिलारिटी मिली थी उन्होंने अपने जिन्दा दल नीचों से सभी का दल जीत लिया था सलमान खान ने खुद उन्हें पहले कॉंटेस्टन के रूप में इंट्रिड्यूस कराया था शो डाउंच होते समय बताया गया था कि अब्दू किसी का भाई किसी की जान मूवी से बॉलिवोड में कदम रखने जा रहे हैं लेकिन जब 21 अप्रिल 2023 को फिल्म थीटर्स में रिलीज हुई तो वो स्क्रीन पर कही नजर नहीं आए अब उन्होंने खुलासा किया है कि आखर उनके साथ ऐसा क्यों हुआ अब्दूरोजीक ने नए इंटर्व्यू में खुलासा किया कि सल्मान खान की एद में रिलीज हुई फिल्म किसी का भाई किसी की जान में उनकी भूमिका अंतिम रूप से क्यों नहीं बनी अब्दू ने एक न्यूस पोटल को बताया कि फिल्म में उनके सीन को एडिट कर दिया गया था क्योंकि ये उमीद के मताबिक नहीं आया था दुनिया के सबसे चोटे सिंगर अब्दू रोजीक ने ये भी खुलासा किया कि किसी का भाई किसी की जान के मेकर्स उनके हिस्से को फिर से शूट करना चाते थे और इसके लिए चार दिनों की और जरुवत थी लेकिन उस समय तक अब्दू पहले से ही बिग बॉस सोला के घर के अंदर थे नियमों के अनुसार कंटेस्टेंट्स को घर के अंदर आने के बाद शो जोडने की अनुमती बिलकुल नहीं है शो से बाहर निकलने के बाद अब्दू हर दिन काम्याबी सीडियां चर रहे हैं उनके कई म्यूजिक विडियोज रिलीज हो चुके हैं और उन्होंने मुंबई में अपना रेस्टराउन भी खोल लिया है फिलहार ये कहा जा रहा है कि अब्दू को खत्रो के खिलारी 13 में बतौर वाइल्ड कार्ट कॉंटेस्टेंट देखा जाएगा जब किसी का भाई किसी की जान विलीज हुई थी तब अब्दू रोजीक ने फांस और पापराजी के साथ फिल्म देखने के लिए पूरा थीयेटर वुक कर लिया था पहराल खबर आ रही है अब्दू रोजीक को रोहिट शेटी के स्टन बेश शो खत्रो के खिलारी सीजन 13 के लिए अप्रोच किया गया है और अब्दू शो में एंट्री भी करेंगे लेकिन बतौर गेस्ट ना की कॉंटेस्ट है तो आप सभी पताएं किया अकरकार इस पर आपके क्या है राएं इन दे कमेंट सेक्शन